दोस्तों, gajar ka halwa बनाने के लिए हम दो किलो गाजर यहाँ पर लिए हुए हैं, जिसको हम अच्छे तरीके से छील लेंगे और उनके दोनों किनारों को अच्छे तरीके से काट के फिर धुल लेंगे। अब हम अपने सभी गाजर को अच्छे तरीके से घिस लेंगे कुछ इस तरीके से। ये हमारे पास कुछ मेवे हैं जो कि हम अपने अंदाज़न के अनुसार लिए हुए हैं। इन्हें हम अच्छे तरीके से काट लेंगे बारीक बारीक। फिर हम एक बर्तन लेंगे, कोई बड़ा बर्तन लेंगे, जिसमें हम तीन चार चम्मच घी डालेंगे और इसे, इसमें हम अपने सारे मेवों को भून लेंगे अच्छे तरीके से, जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। उसके बाद हम अपने सभी गाजर को इसी मेवे के साथ डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे तरीके से भुनेंगे। जब जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा मेवे अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, जिसको हमने अच्छे तरीके से भुन भी लिया है गाजर के साथ। अब हम इसमें शुगर डालेंगे अपने टेस्ट के अनुसार और हम कुछ भूल गए थे, जैसे कि ये चिरौंजी है दोस्तों, फिर इसको भी मैंने डाला। अब हम इन्हें अच्छे तरीके से चलाएंगे तब तक जब तक कि ये अपना पूरा पानी सोख ना ले अच्छे तरीके से। हमें इसमें पानी को अच्छे तरीके से सुखाना है ताकि इसमें दूध डालने पर पानी ना रहे, सिर्फ दूध ही रहे। अब हमने अपने तीन किलो दूध इसमें डाल लिया है, जो कि इसे धीरे धीरे आंच पर पकाना है। आ, हाँ, ये थोड़ा टाइम ज़्यादा लेता है, लेकिन अच्छा बनता है। इसमें मैंने केसर डाल दिया है, ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। देखिए दोस्तों, हमारा gajar ka halwa कुछ इस तरीके से पकेगा धीरे धीरे करके। उसे हमें बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो पेंदी में चपकने का डर रहता है। तो इसलिए अभी ये कुछ इस तरीके से सूख गया है धीरे धीरे करके, और ये बहुत टाइम लेता है। देखने में तो लग रहा है कि बहुत कम टाइम ले रहा है, लेकिन बहुत टाइम लेता है। तीन घंटा मेरा लगा था, लेकिन बहुत अच्छा भी बनता है। अब ये ड्राई हो गए हैं, एकदम अच्छे से सूख गए हैं और आप देख सकते हैं पेंदी में नहीं लगा, क्योंकि हम बीच बीच में चलाते थे जिससे पेंदी में नहीं लगा। तो दोस्तों, अब हमारा gajar ka halwa तैयार हो गया है, जो कि कुछ इस तरीके से तैयार होने पर दिखता है। अगर आपको हमारा gajar ka halwa की रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe, like, share and comment करना मत भूलिएगा। Thank you.